Hello guys, hope आप सबकी दिवाली काफी अच्छी रही होगी एंड जोरदार धमाकेदार फटाकों के साथ, मिठाइयों के साथ, दोस्तों के साथ बहुत अच्छी शानदार आपकी दिवाली आपने मनाई होगी, राइट। सो गाइस, हमारे जो पावर कॉन्सेप्ट का सीरीज है सुपर ग्रैड्स का, इसका ये लास्ट वीडियो है जिसमें भी हम भी एक बहुत धमाकेदार, you know, दमदार एक टॉपिक जिसका वेटेज बहुत हाई है ipmat indore में, राइट, वो लेकर आए, राइट। सो ये हाफ एन आवर के आसपास का वीडियो रहने वाला है, बट बिलीव मी, अगर आप इस टॉपिक से डरते हैं या algebra से डरते हैं तो ये टॉपिक आपको काफी, वीडियो काफी हेल्प करेगा। लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके पास टाइम कम है तो आप इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दीजिएगा, one point five x, two x पे देख लीजिएगा, बट जरूर देखिएगा बिकॉज क्वेश्चंस हम लोग बेसिक से स्टार्ट करते हुए, अ, कुछ अच्छे क्वेश्चन भी करेंगे और PYQs भी इंदौर के करेंगे, तो आपको एक एटलीस्ट आइडिया लग जाएगा कि यार इंदौर में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और क्या बेसिक अच्छे होने से क्या हम क्वेश्चन क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। So let us begin guys, and yes, last में, अ, एक होमवर्क असाइनमेंट भी रहेगा जो कि इस साल ipmat indore ने पूछा था बेस्ड ऑन Modulus Function. सो आप उसको भी ट्राई कीजिएगा क्रैक करने का और कमेंट सेक्शन में जरूर उसका आंसर, अ, मुझे बताइएगा। I will share, I will pin the right answer for that as well, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, ये पूरा, अ, अगर आप लोग को नहीं आइडिया तो लेट मी टेल यू, हम लोगों ने पावर, अ, कॉन्सेप्ट की एक सीरीज लेकर आए थे जिसमें हम ग्यारह पावरफुल सेशंस इंग्लिश और मैथ्स के हमने कवर किए हैं। So we have started right, uh, from twenty first of October and daily ही हमारे सेशंस थे, right. Multiplying factor we have done, percentages, फिर उसके बाद इंग्लिश का वोकेबुलरी डेवलपमेंट, फिर साइक्लिसिटी ऑफ डिजिट्स, नंबर सिस्टम का एक टॉपिक है, इडियम्स एंड फ्रेजेस, उसके बाद फिर फैक्टर थ्योरी हमने किया है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, माइंड मैपिंग वगैरह क्लासेस हमने ली हुई हैं फर्स्ट वीक में। तो अगर आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है इस चीज का तो please go to our, uh, video section and just check it out. ये सारे के सारे सेशन बेहद इंपॉर्टेंट थे जो हमने कवर किए हैं। सो, अभी हम लोग यहाँ पे हैं, हालाँकि बिकॉज ऑफ दिवाली थोड़ा सा आगे पीछे वीडियोस हो गए होंगे, but this is the last video that we are doing, uh, Modulus Function, ठीक है। algebra का पार्ट है, वेटेज मैंने आपको बताया काफी हाई है, तो इस वीडियो में हम लोग ये सारी चीजें देखने वाले हैं। अगर आपने मिस किया है तो इनको जरूर जाके देखिएगा, चैनल के ऊपर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ओके, सो, uh, इस वीडियो में हम लोग Modulus Function होता क्या है, उसकी definition, right, will understand the graph of this, right, and problem solving करेंगे बिकॉज, uh, थ्योरी होना, पता होना अच्छी बात है, बट उसको अप्लाई करना is most important in Indore, तो वही हम लोग करेंगे इस वीडियो के अंदर। एंड लास्ट में, uh, जरूरी है कि हम लोग अपने क्वेश्चंस तो कर लें, बट उसके बाद इंदौर में जो क्वेश्चन आया उसको भी तो क्रैक करें बेस्ड ऑन द कॉन्सेप्ट्स, है ना। अगर कॉन्सेप्ट पावरफुल है, आपको समझ में आ गए हैं, तो आपसे क्वेश्चन बनना चाहिए, that is ultimately goal. So start करते हैं गाइस, ठीक है, विदाउट एनी डिले। सो, थोड़ा बहुत सभी लोग, सभी स्टूडेंट जानते होंगे कि मॉडुलस फंक्शन एग्जैक्टली होता है। बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, उसमें एक फंक्शन होता है मॉडुलस फंक्शन, उसको एब्सोल्यूट फंक्शन भी कहते हैं। ये फंक्शन करता क्या है? ये रिटर्न करता है हमेशा पॉजिटिव वैल्यू। आप उस फंक्शन के अंदर x की कोई भी वैल्यू डालिए, पॉजिटिव नेगेटिव, उसको कोई मतलब नहीं है। फंक्शन का काम ही है कि जो रिटर्न करेगा, राइट, वो एक पॉजिटिव वैल्यू ही रिटर्न करेगा। आपने इनपुट डाला उस फंक्शन के अंदर, x की वैल्यू डाली माइनस फाइव, उसने रिटर्न कर देना है प्लस फाइव। आपने डाला माइनस पॉइंट फाइव, तो उसने रिटर्न कर देना है zero point five. Positive value return करेगा, मैग्नीट्यूड में छेड़छाड़ नहीं करेगा। मैग्नीट्यूड जो आप दोगे, मैग्नीट्यूड मतलब उसकी जो साइन अगर हटा दें तो जो मैग्नीट्यूड पार्ट है, जैसे माइनस फाइव में फाइव को आप मैग्नीट्यूड बोलते हो, माइनस पॉइंट फाइव में पॉइंट फाइव को आप मैग्नीट्यूड बोलते हो, magnitude will remain same but the sign will always be returning as positive. कुछ चीजें डेफिनेशन के हिसाब से भी आपको ध्यान देनी चाहिए। जो भी हम बात कर रहे हो तो हमने एक समझ लिया कि यार मॉडुलस फंक्शन का काम क्या होता है, ठीक है। इनपुट आप कुछ भी दो, वो आउटपुट रिटर्न हमेशा आपको क्या देगा, पॉजिटिव देगा। क्लियर? सो नेगेटिव टेन आपने डाला तो आउटपुट वुड बी पॉजिटिव टेन। और ऑब्वियसली इनपुट अगर पॉजिटिव है तो फिर वो पॉजिटिव रहना ही है। बट अगर डेफिनेशन की बात करें, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं डेफिनेशन को लेकर, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, समझते हैं what is the definition. Definition is f x function of x, y और एफ एक्स एक ही चीज होती है, f x equal to y equal to mod x. हम दो बार लगाते हैं उसके अंदर एक्स लिखते हैं, इसको हम बोलते हैं मॉड का सिंबल है। दो बार आप लगाते हो, मॉड का सिंबल, अंदर एक्स लिखा हुआ है। जैसे basic function y equal to f x हमने बोला कि इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। We represent modulus function, absolute function like this. तो इसकी डेफिनेशन क्या है? डेफिनेशन की एफ एक्स जो है, फंक्शन जो है, वो हो जाएगा एक्स के इक्वल अगर एक्स जीरो से बड़ा है या जीरो के इक्वल है, और फंक्शन की वैल्यू हो जाएगी minus of x if x is less than zero. ज्यादातर क्लासेस में जब भी हमने पढ़ाया है तो पहला जो क्वेश्चन बच्चों के माइंड में आता है कि सर अगर आप बोल रहे हो कि यार फंक्शन इज ऑलवेज पॉजिटिव है ना, तो आप यहाँ पे एफ एक्स को माइनस एक्स क्यों लिख रहे हो? हमें आप बोल रहे हो कि भाई हमेशा पॉजिटिव वैल्यू आती है, फिर आप यहाँ बता रहे हो कि भाई माइनस एक्स आता है, राइट। तो ये रीजन इसका सिंपल है कि आप कंडीशन पे बच्चे ध्यान देते नहीं है। कंडीशन पे जब ध्यान देंगे, कब बोल रहे हैं कि भाई माइनस एक्स होगा एफ एक्स, कब बोला जा रहा है वो भी तो देखो। वो बोला जा रहा है कि अगर x की वैल्यू लेस देन जीरो है तब, लेस देन जीरो मतलब x अगर नेगेटिव है तब, है ना। x अगर लेट से एग्जांपल के तौर पे माइनस टू मान लेते हैं, ठीक है, x माइनस टू है, तो जब माइनस ऑफ माइनस टू करोगे, x की वैल्यू माइनस टू मानी आपने, माइनस बाहर लगा हुआ है, माइनस ऑफ माइनस टू करोगे तभी तो प्लस टू आएगा, नहीं तो फिर पॉजिटिव वैल्यू कैसे आएगी, तो वही एक चीज है कि माइनस हम क्यों लगा रहे हैं, minus of a negative number will turn out to be a positive value. तो ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, जितनी आपको सिंपल दिख रही है उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो अगर x जीरो है, जीरो से बड़ा है तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं। जैसे टू है, थ्री है, टू पॉइंट फाइव है, टू पॉइंट सेवन है, तो, तो फिर फंक्शन की वैल्यू सेम ही हो जाएगी, टू, टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट सेवन, है ना। F x would be equal to simply x plus x, इसमें कोई दिक्कत नहीं। बट अगर x नेगेटिव है तो आपको माइनस ऑफ x लिखना पड़ेगा ताकि इफेक्टिवली उसकी जो वैल्यू आए वो पॉजिटिव आए, है ना। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल जैसे मैंने लिखे हुए हैं, मॉड ऑफ फाइव आपने इनपुट क्या रखा, x की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव, तो क्या आएगा, पॉजिटिव फाइव। मॉड ऑफ माइनस सेवन इनपुट क्या रखा आपने, माइनस सेवन, तो भी आउटपुट क्या आएगा, प्लस ऑफ सेवन। जीरो का मॉड जीरो होता है, ठीक है। आउटपुट इज ऑलवेज पॉजिटिव। ग्राफ को अगर आप देखोगे, हमने जो डेफिनेशन बनाई है इसी से ग्राफ बिल्ड भी हुआ है, राइट। एक्स की वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ी हो तो y equal to x, f x equal to x। तो आप जीरो जीरो से बड़ा x कहाँ होता है, यहाँ पे, है ना, इस y axis के राइट साइड में आप देखोगे, y axis के राइट साइड में x हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो हमारे लिए इफ हमने लिखा x जीरो हो, जीरो से बड़ा हो, है ना, तो जो y होता है वो plus x, plus of x होता है, ठीक है, y equal to plus x, ये लिखा अपन ने, y equal to plus of x, ठीक है। तो y equal to x का आपको ग्राफ प्लॉट करना है फॉर दिस कंडीशन, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक y axis के राइट, राइट हैंड साइड पे आपको एक ग्राफ प्लॉट करना है y equal to x। अगर आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री थोड़ी सी पढ़ी है तो y equal to x को प्लॉट करना इजी है। x को वन रखा, y को वन आएगा, ठीक है। x जो रखोगे ये सेम टू सेम वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। वन रखा, y वन आया, वन वन आपको यहाँ पे देख लेना है, वन वन कहाँ पे आएगा, ठीक है। ये वन वन टू टू थ्री थ्री ऐसे मिलते चले आएगा आपको, राइट। तो ये सारे पॉइंट्स को आप कनेक्ट कर देते हो। y equal to x एक इक्वेशन ऑफ लाइन होती है जो कि, अ, it passes through origin and equally inclined to both the axes. तो यहाँ से 45 डिग्री, यहाँ से 45 डिग्री, ये लाइन की इक्वेशन होती है y equal to x। But आप इसको नीचे एक्सटेंड नहीं कर सकते बिकॉज हमारी कंडीशन थी x जब जीरो हो उससे बड़ा हो तो, तो you can not extend this line, uh, this side, आपको यहीं से आप ये लाइन बना सकते हैं, ठीक है। और अगर हमने दूसरी बात की थी कि अगर x लेस देन जीरो हो तब if, if x is less than zero, मतलब y axis से टुवर्ड्स लेफ्ट की बात करें तो इन दैट केस y क्या होता है, फंक्शन क्या होता है, माइनस ऑफ x होता है, है ना, y equals to minus of x। तो अगर आप x ले रहे हो, लेट से माइनस वन लिया आपने, माइनस वन यहाँ रखा, ठीक है, आपने यहाँ रखा लेट से एग्जाम्पल के लिए ताकि आपको और कंफ्यूजन ना हो, x को आपने रखा माइनस वन क्योंकि आप बोल रहे हो x less than zero, x minus one रखा, यहाँ रखा तो y कितना आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा। तो ये जो पॉइंट है, है ना, एक पॉइंट जिसके कोऑर्डिनेट्स हो माइनस वन और one, can you plot it? Yes you can plot it. If this is minus one, this would be one, y positive and x negative, x negative one, y positive, यही वाला पॉइंट आएगा। फिर माइनस टू रखोगे तो अगर x को माइनस टू रखोगे तो y क्या आएगा, प्लस टू आएगा, तो वो और ऊपर ये वाला पॉइंट आपको मिल जाएगा। ये सारे पॉइंट ऐसे बहुत सारे इन्फाइनाइट पॉइंट्स होंगे जिसको आप कनेक्ट करोगे। और वैसे भी y equal to minus x जो लाइन होती है, y equal to minus x, that is this one, ठीक है। अगेन ये जो लाइन है यहाँ पे रोकनी पड़ेगी, आप एक्सटेंड नहीं कर सकते क्योंकि आपने क्या बोला है, x लेस देन जीरो हो तब। तो बेसिकली हम लोग बोलते हैं कि अ, y equals to mod x का जो ग्राफ होता है, है ना, वो v फॉर विक्ट्री होता है, v फॉर विक्ट्री, एंड उसका जो वर्टेक्स होता है वो ओरिजिन पे लाई करता है। क्लियर? डेफिनेशन इज, है ना, डेफिनेशन यही है, दिस इज डेफिनेशन, इसी को आपको ध्यान रखना है। क्लियर? अब क्वेश्चंस पे चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन सॉल्व कैसे किए जाते हैं, राइट। बेसिक क्वेश्चंस हम लोग स्टार्ट करेंगे एंड आप you just grasp the concept, कैसे अप्रोच कैसे होती है क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। हम स्टार्ट कर रहे हैं बड़ा आसान से क्वेश्चन के साथ। सो, पहला क्वेश्चन है कि भाई mod of x minus two equal to six दिया हुआ है, इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करना मतलब एक्स की वैल्यू निकालनी है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे, है कि नहीं। So, uh, question one is pretty simple. So question one हम लोग ले रहे हैं, mod of x minus two is equal to six, ठीक। सो जो अंदर वाला एक्सप्रेशन है वो प्लस सिक्स भी हो सकता है, प्लस सिक्स का मॉड प्लस सिक्स होता है, राइट, आ जाएगा। और अंदर वाला एक्सप्रेशन माइनस सिक्स भी हो सकता है कि माइनस सिक्स होगा तो भी मॉड लग के तो सिक्स आ ही जाएगा। तो दो चीजें निकल के आएँगी इससे, ठीक है। इस चीज को हम ऐसे ही करते हैं, यहाँ पे, अ, वी से x minus two can be equal to six और, और भी लगा रहे हैं हम लोग, और दूसरी चीज होती है x minus two is equal to, uh, is equal to minus six, both possibilities are there. अब बस इसको सॉल्व करना है तो x की दो वैल्यूज आ जाएँगी और दोनों ही हमारे सोल्यूशन का पार्ट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे x कितना आ जाएगा, टू उधर जाएगा एट हो जाएगा, है ना, और माइनस टू उधर जाएगा, टू माइनस, अ, सिक्स करोगे माइनस फोर आ जाएगा, ठीक है। तो यही हमारा सोल्यूशन है। सोल्यूशन मतलब x की वो वैल्यूज जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। आप चाहो तो वेरीफाई जरूर कर सकते हो, है ना। तो जैसे मैंने सॉल्व किया, ऐसे किया, बिल्कुल सही है, एट हमारा आंसर आ रहा है, सोल्यूशन आ रहा है, इसको रख के देख सकते हो। यहाँ पे एट माइनस टू सिक्स आएगा, mod of six is six, satisfy. Minus four यहाँ रख के देखो, minus four minus two minus six, minus six का मॉड अभी अपन ने बताया डेफिनेशन, माइनस सिक्स का मॉड क्या आएगा, इट इज प्लस सिक्स। तो दोनों ही एक्स की वैल्यूज पॉसिबल है, ठीक है। तो ये आपका सोल्यूशन हो गया, x equals to x is equals to minus four और एट, ठीक है। तो इजी है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है।
तो ये तो आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। अगला देखते हैं, यहाँ पे three x minus four mod लगा है equal to mod of five x minus six. दो जगह मॉड, इधर भी मॉड है उधर भी मॉड है। अब सॉल्व कैसे करें, है ना, तो इसमें चार कंडीशन बनेंगी, देखा जाएगा तो यहाँ लिख लेते हैं। पहले क्वेश्चन टू पे आते हैं। Question two is mod of three x minus four is equal to mod of five x minus six, five x minus six, ठीक है। तो ये दोनों इक्वल हैं, तो हम लोग कंडीशन लेते हैं। पहला और है ना, इफ प्लस ऑफ दिस, ये पूरा अगर प्लस ऑफ दिस है, मॉड हटाते हो तो एक बार प्लस लेते हो एक बार माइनस लेते हो, तो पहला कंडीशन आएगा plus of three x minus four is equal to, यहाँ भी हम मॉड हटा के प्लस ले लेते हैं फाइव एक्स माइनस सिक्स, एक कंडीशन तो ये आ रही है, ठीक है। दूसरा कंडीशन थोड़ा नीचे लिखते हैं, यहाँ पे आप प्लस ले रहने दो और यहाँ पे चेंज कर दो minus of five x minus six, ऐसा भी हो सकता है। थर्ड कंडीशन माइनस ले लेते हैं यहाँ पे थ्री एक्स माइनस फोर और यहाँ पे प्लस ले लेते हैं फाइव एक्स माइनस सिक्स। जितने भी कॉम्बिनेशन से plus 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 minus minus plus के हम लोग लिख रहे हैं यहाँ पे, minus of three x minus four is equal to minus of five x minus six, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो इक्वेशन है, ये वाली कंडीशन और ये वाली कंडीशन बिल्कुल सेम है, तो इनका सोल्यूशन तो सेम ही आना है। तो चाहो तो इसको आप नेगेटिव नेगेटिव कट जाएगा, तो बिल्कुल फर्स्ट और लास्ट एक ही हो गया, है ना। तो आप सिर्फ इसी को देख सकते हो, इसको आप भूल सकते हो बिकॉज आइडेंटिकल हो गया वो। एंड सेम प्लस है, इधर माइनस है, इधर माइनस है, इधर प्लस है, ठीक है। तो ultimately again the solution of these two is going to be same, ठीक है। तो इसको ही आप सॉल्व कर लो, इसको आप छोड़ सकते हो, आइडेंटिकल है दैट वे। तो आप इनका सोल्यूशन निकालो, इनका सोल्यूशन निकालो, that will be solution to this equation of modulus, ठीक है। सो इजी है सॉल्व करना, देखते हैं फाइव एक्स थ्री एक्स इधर जाके फाइव एक्स थ्री एक्स इधर जाएगा तो टू एक्स हो जाएगा, नेगेटिव सिक्स से इधर जाएगा सिक्स माइनस फोर टू हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है, एक्स इक्वल्स टू वन। आप चाहो तो ये सोल्यूशन भी है, आप वेरीफाई कैसे करोगे, इस वन को यहाँ रख के देख लो पूरी इक्वेशन में, L H S equal to R H S आना चाहिए, आ रहा है, देख सकते हो आप। वन रखोगे three minus four minus one, उसका मॉड वन आ गया, यहाँ रखोगे five minus six minus one, उसका मॉड भी वन आ जाएगा, इक्वल है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखते हैं और क्या आ रहा है, नेगेटिव फाइव एक्स को इधर लाओगे तो एट एक्स हो जाएगा और माइनस फोर को उधर ले आओगे, negative negative six, negative negative plus six, six plus four ten हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, ten by eight, that is five by four. तो अगली वैल्यू एक्स की आ रही है फाइव बाय फोर, इसको रख के देखते हैं, फाइव बाय फोर रखेंगे तो कितना आएगा, five by four, fifteen by four, fifteen minus sixteen, minus one by sixteen, minus one by sixteen आ जाएगा, ठीक है, माइनस वन बाय फोर आ जाएगा, सॉरी।
माइनस वन बाय फोर आएगा, नेगेटिव वन बाय फोर अंदर, उसका मॉड ले, मॉड लेंगे तो वन बाय फोर हो जाएगा। और यहाँ पे फाइव बाय फोर रखेंगे तो कितना आएगा, uh, five by four is, uh, twenty five by four, twenty four, twenty five minus twenty four, that is one by four. तो ये वन बाय फोर है मॉड के अंदर और ये माइनस वन बाय फोर है मॉड के अंदर, बट है तो मॉड के अंदर। अल्टीमेटली ये भी वन, एल एच एस भी वन बाय फोर हो जाएगा और ये भी वन बाय, वेरिफिकेशन कर रहे हैं हम लोग, one by four, one by four equal फिर से आ गया। तो ये जो सोल्यूशन है दिस इज परफेक्ट, तो इट विल हैव टू सोल्यूशंस। ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। Okay, let's see the third one. Third solve कीजिएगा, इसका आंसर मैं लिख देता हूँ। यहाँ पे फोर और क्या आया था हमारा, फोर और एट आया था ना, फोर और एट यहाँ पे आया था, इट इज, uh, वन और फाइव बाय फोर। ठीक है, वन भी आया था। ठीक है, और इसको देखते हैं, मॉड के अंदर क्वाड्रेटिक है, इक्वल टू फोर है, इसको कैसे सॉल्व करोगे, let's see. Mod of x square minus two x minus four, यहाँ लिख रहे हैं question number three, mod of x square minus two x minus four is equal to four. ठीक है, ओके, सो अंदर का जो एक्सप्रेशन है, ये जो एक्सप्रेशन है, this expression can be equal to plus four और this expression can be equal to minus four. तो क्वाड्रेटिक हमको दो मिल जाएंगे बेसिकली। देखते हैं, सॉल्व करते हैं। पहला ये जो एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन हो सकता है x square minus two x minus four can be equal to four, है ना, तभी अब फोर का मॉड फोर हो जाएगा। या फिर और लगा के लिखोगे x square minus two x minus four equal to minus four. तो यहाँ पे है ना चेक करना पड़ेगा कितने रूट्स आ रहे हैं, यहाँ पे देखना पड़ेगा कितने रूट्स आ रहे हैं। Let's find it out. So quadratic solve करनी है हमको, क्वाड्रेटिक सॉल्व करते हैं। सो माइनस फोर माइनस एट हो जाएगा, x square minus two x minus eight हो गया। यहाँ पे इसी को सॉल्व कर लेते हैं। माइनस एट कैसे मिलेगा, माइनस टू चाहिए आपको, it is two minus four, right. X square plus two x minus four x करोगे तो माइनस टू आ जाएगा। ठीक है, तो x common, x plus two minus four common, x plus two यही आएगा। तो यहाँ पे आपने एक्स प्लस टू लिया और यहाँ पे एक्स माइनस फोर लिया, यहाँ पे आपको दो वैल्यूज मिल रही है एक्स की, एक्स या तो माइनस टू है या प्लस फोर है।
ठीक है, अगेन आप क्रॉस चेक भी कर सकते हो, दो वैल्यूज तुमको मिल गई यहाँ पे, यहाँ पे सब और चल रहा है, और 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 पॉसिबिलिटीज हैं, देख लेते हैं। Minus four minus four cancel, यहाँ पे x square minus two x equals to zero ही बच गया, एक्स कॉमन ले लिया, एक्स माइनस टू हो गया इक्वल्स टू जीरो, एक्स या तो जीरो है या टू है, ठीक है। तो जीरो भी सेटिस्फाई करेगा, टू भी करेगा, माइनस टू भी करेगा, फोर भी करेगा। There are four values of x which is satisfy this, uh, mod equation. तो I hope you are able to understand कैसे इसको करना है। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू आप जीरो ले सकते हो, माइनस टू ले लो, जीरो ले लो, टू ले लो और फोर ले लो, सारी वैल्यूज एक्स की पॉसिबल है, ठीक है, इजी। चलिए सो इसको रब करते हैं और देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन कैसे करेंगे। Let's see the fourth question guys. So fx अगर x plus 4 है, x belongs to real number, gx अगर mod of 2x plus 1 plus 3 है, x belongs to real number, solve the inequality f o g x greater than 12. अब mod भी है, fog भी है, राइट, और इनइक्वालिटी भी है। How to solve it? तो मॉड की इनइक्वालिटी को भी मैं हेल्प कर रहा हूँ आपको समझाने में, ऐसी इनइक्वालिटी आएगी तो कैसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो तीन चार चीजें इसके अंदर मिली हुई है। अच्छा क्वेश्चन है, लेट्स अंडरस्टैंड दिस, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन 4 में आपको समझ में, समझ में आना चाहिए कि what is F O G X, ठीक है। एफ एक्स पहले लिख देते हैं, एफ एक्स दिया हुआ है एक्स प्लस फोर, ठीक है, और जी एक्स हमको दिया हुआ है, क्या दिया है, mod of two x plus one plus three, ठीक है, x belongs to real number, okay. So अब हमें चाहिए सबसे पहले एफ ओ जी एक्स। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि इस फंक्शन के लिए जी एक्स खुद इनपुट बन गया, for f x g x itself become the input. जैसे, अ, एफ ऑफ, इसका मतलब ऐसा बोल सकते हो एफ ऑफ जी एक्स, ये इसका मतलब होता है एफ ऑफ जी एक्स। तो इस फंक्शन में जहां पे एक्स है वहां पे आपको जी एक्स रखना है, ठीक है। तो बेसिकली ये बोल रहा है कि भाई यहाँ पे जी एक्स रख दो, जी एक्स प्लस फोर बोल रहा है, ठीक है। और जी एक्स हमको पता ही है, वी नो जी एक्स, इसको पूरा उठा के यहाँ सब्स्टिट्यूट करेंगे तो mod of two x plus one plus three, ये आपका जी एक्स हो गया पूरा, और प्लस फोर तो पहले से ही था। तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि F O G of x जो दिया हुआ है उसने two x plus one plus seven दिया हुआ है, ठीक है। तो दिस जो एक्सप्रेशन लिखा है mod of two x plus one plus seven, this is F O G x, और इनइक्वलिटी बोलती है कि this is, this should be greater than 12। तो लिख लेते हैं इसको फिर से पूरा, ठीक है। तो ये जो है इसको अब लिखा जा रहा है F O G x greater than 12, तो इसका मतलब पूरा F O G F x है, तो लिख देते हैं mod of two x plus one plus seven greater than twelve. यहां तक ठीक है, कोई दिक्कत नहीं।
अब सेवन को उधर ले आते हैं, minus two x plus one greater than twelve minus five is twelve minus seven is five, ठीक है। अब यहाँ पे आके स्टूडेंट कई बार अ-, अटक जाते हैं, रुक जाते हैं, यार अब कैसे करें इसके आगे, ये यहाँ तक तो ठीक था। अब आप खुद सोचो, mod of two x plus one अगर फाइव से बड़ा है तो जो अंदर एक्सप्रेशन है, जो अंदर एक्सप्रेशन है उसके दो पॉसिबिलिटीज है, या तो वो फाइव से बड़ा होगा, ये जो भी होगा पॉजिटिव फाइव से बड़ा होगा, five point five, five point seven, five point nine six, कुछ भी होगा, ठीक है, पॉजिटिव, ठीक है, तो उसका मॉड लेने से फाइव से बड़ा आ ही जाएगा। दूसरा केस हो सकता है कि अंदर वाला जो एक्सप्रेशन है टू एक्स प्लस वन वो माइनस फाइव से छोटा हो, minus five point five, minus five point nine, minus six, कुछ भी है, क्योंकि उसका मॉडल जैसे माइनस सिक्स ही है फॉर एग्जाम्पल, ये पूरा एक्सप्रेशन माइनस सिक्स है, माइनस फाइव से छोटा माइनस सिक्स है, ठीक है, माइनस सिक्स का मॉडल लोगे तो क्या आएगा, सिक्स आएगा, सिक्स बड़ा है क्या फाइव से, है। तो दो सिचुएशन निकल के आती है, तो अंदर का एक्सप्रेशन है वो बड़े वैल्यू से फाइव से बड़ा हो या माइनस फाइव से छोटा हो, ठीक है। सो जो सही तरीका है वो ऐसे ही रहता है, अ, करने का कि आप दो मिनट की इसको इक्वेशन मान लो, है ना, इसको पूरा का पूरा इक्वेशन मान लो, कि पूरा एक्सप्रेशन मान लो दो मिनट के लिए, let's say two x plus one equal to है दो मिनट के लिए मान लो, तो चीजें थोड़ी सी आसान लगती है in that case, right. Uh, inequality को जब भी सॉल्व करते हो थोड़ी इक्वेशन मान के आप चलो दो मिनट के लिए, तो mod of two x plus one equal to five कब होगा, जब अंदर का एक्सप्रेशन या तो प्लस फाइव हो या माइनस फाइव हो, बड़ा वैल्यू फाइव, छोटा वैल्यू माइनस फाइव, राइट। जैसे काइंड ऑफ जैसे क्वाड्रेटिक में आप रूट्स निकालते हो ना, कुछ वैसी ही बात कि इस मॉड इक्वेशन की क्या रूट्स आएँगे, sorry root is a wrong word, but इसको समझो कि एक्स की क्या वैल्यूज आएँगी, अ, या इस, इस एक्सप्रेशन की मान लो, नॉट एक्स की वैल्यू, इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या ले सकते हो कि इक्वेशन सेटिस्फाई कर जाए। इस एक्सप्रेशन को या तो आप प्लस फाइव लोगे या माइनस फाइव लोगे, ठीक है। तो वही उसी के हिसाब से हम आगे चलते हैं, plus five minus five, right, बड़ा इज फाइव, छोटा इज माइनस फाइव, तो हम लोग दो चीजें यहीं से निकालते हैं एंड वी से कि यार दो कंडीशन होगी, टू एक्स प्लस वन छोटा हो जाए माइनस फाइव से, छोटे से छोटा हो जाए ये, या फिर टू एक्स प्लस वन बड़े से दैट इज फाइव से बड़ा हो जाए। अब इसको सॉल्व करना तो कोई बिग डील नहीं है, है ना। तो this will go that side, तो कितना हो जाएगा, minus five minus one minus six हो जाएगा, ठीक है। तो two x less than minus six हो गया, और टू से डिवाइड करोगे बोथ साइड तो माइनस कितना हो जाएगा, थ्री बाय थ्री ही हो जाएगा, ठीक है। Minus six by two is minus three, तो एक तो ये हो गया। और देखते हैं क्या आ रहा है यहाँ पे, वन को उधर ले जाओगे फोर हो जाएगा, two x greater than four हो गया और एक्स ग्रेटर देन टू हो गया। तो माइनस थ्री से छोटा एक्स कुछ भी चलेगा और टू से बड़ा एक्स कुछ भी चलेगा, दिस विल ऑलवेज सेटिस्फाई। तो यही हमारा सोल्यूशन है। इनइक्वलिटी क्लास आपने देखी है कि नहीं देखी, पावर कॉन्सेप्ट में प्लीज चेक कर लीजिएगा, इनइक्वलिटी में सोल्यूशन लिखना सिखाया गया था। टू से बड़ा कुछ भी टिल इन्फिनिटी और माइनस थ्री से छोटा कुछ भी टिल नेगेटिव इन्फिनिटी, इस टाइप से आप सोल्यूशन लिख सकते हैं, सिखाया भी था आपको, राइट। सो, कैसे लिखोगे इसका solution, negative infinity minus three को छोड़ना है, माइनस टू को छोड़ना है तो स्मॉल ब्रैकेट लगाते हो उसको लीव करने के लिए, फिर आप यूनियन लगाते हो, ठीक है, फिर यहाँ पे टू को भी छोड़ना है, ठीक है, प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। This is how you write the solution of the equation, ठीक है। सो इसमें काफी सारी चीजें सीखी होंगी आप लोगों ने, इनइक्वालिटी भी समझ में आया होगा आपको, ठीक है। और एक ऐसी मैं बात बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे लेस देन फाइव होता, लेस देन फाइव होता तो क्या सॉल्व करते आप, ये जो एक्सप्रेशन है ये माइनस फाइव और फाइव के बीच में होता, फिर उसको हम सॉल्व करते तो एक्स की हमको रेंज मिल जाती, तो वो सोल्यूशन वैसा होता अगर यहाँ लेस होता तो। ग्रेटर का साइन है तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइव से बड़ी होगी या फिर माइनस फाइव से छोटी होगी, और अगर यहाँ लेस होता तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू माइनस फाइव फाइव के बीच में होती, बिटवीन द राइट। सो अब पी वाई क्यू पे चलने का टाइम है guys, let's come to P Y Q and let's see Indore ने कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। ट्वेंटी फोर में जो क्वेश्चन आया है, इस साल जो क्वेश्चन आया है वो हम लोग लास्ट में रखे हैं, आप लोग के लिए असाइनमेंट भी है, वो जितना भी आपने सीखा है उसके बेसिस पे आप वो कर सकते हो, और हिंट भी मैं आपको दे दूंगा। चलो देखते हैं दो हज़ार बाईस में लाइन से क्वेश्चन आया था, ये भी, ये भी, ये भी लाइन से मॉड के ऊपर क्वेश्चन आया था, देखते हैं आप बन पा रहे हैं कि नहीं। The area enclosed by two mod x plus three mod y less than equal to six is the area enclosed by, ये जो इनइक्वलिटी भी है मॉड भी है, इसके अंदर जो एरिया एनक्लोज होगा उसका एरिया कितना होगा, दैट्स द क्वेश्चन, ठीक है। तो इनइक्वालिटी है तो एरिया आप निकाल सकते हैं, बट इसका जो मेन थीम है वो ये कि मॉड, मॉड दो जगह लगे, सारे कॉम्बिनेशन आप लेते हो, मॉड हटता है प्लस ऑफ एक्स, ठीक है, और इसको आप ऐसे लिख सकते हो, अम, सिक्स से अगर आप इसको बोल रहे हो, लाइन आप प्लॉट करने की बात कर रहे हो, तो जो फर्स्ट लाइन आएगी मॉड हटा के, दोनों मॉड हटा के प्लस प्लस का कॉम्बिनेशन लोगे तो फर्स्ट लाइन जो आएगी two x plus three y less than equal to six, first line ऐसी आ जाएगी, ठीक है। कॉम्बिनेशन आपको लेने पड़ेंगे जैसे अपन ने पिछले क्वेश्चन में लिया था लास्ट स्लाइड में, एक बार प्लस एक बार प्लस, तो एक कॉम्बिनेशन प्लस प्लस का हो गया, दूसरा कॉम्बिनेशन प्लस और माइनस का लेंगे, two x minus three y less than equal to six, ठीक है। तीसरा आप समझ गए होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ, अब ये प्लस प्लस का हो चुका है, अब ये कॉम्बिनेशन माइनस का जाएगा, माइनस टू एक्स और इसको प्लस थ्री वाई कर दो, less than equal to six. Last जो रहेगा माइनस टू एक्स और minus three y less than equal to six. तो अगर आप ध्यान से देखें आपको इनइक्वलिटी प्लॉट करते आती है कि नहीं, ठीक है, तो this is what, uh, will play the important role to crack this question. Shortcut तो खैर बाद में बता ही देंगे आपको, बट फंडामेंटल की हम बात करें, कॉन्सेप्ट्स की बात कर रहे हैं, तो क्यों होता है एरिया बाउंडेड, क्यों होता है, वो सब सीखने के लिए ये हमें करना जरूरी है। चार लाइंस आ गई, इसको जब हम प्लॉट करते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जब प्लॉटिंग हम लोग करते हैं, राइट, सो ये हमारा वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, ठीक है, इसको जब प्लॉट करोगे तो एक्स एक्सिस पे कहाँ कट करेगा लाइन, जहाँ पे वाई को जीरो पुट कर दोगे, वाई जीरो पुट कर दोगे तो एक्स कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, six by two, one two three, यहाँ पे कट करेगा।
ठीक है। और ये जो लाइन है दो मिनट के लिए हम इसको इक्वल टू मानते हैं, इक्वेशन आ जाएगा, उसको प्लॉटिंग कर लें फिर इनइक्वलिटी आ जाएगी, एरिया हम बाद में निकाल सकते हैं। तो एक बार हमने y को जीरो पुट किया, so in order to obtain the point where line is intersecting x axis, तो y को जीरो पुट किया, राइट, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, लेस देन इक्वल टू थ्री। तो x यहाँ से x थ्री और y जीरो हो गया, यहाँ पॉइंट इस, इस पॉइंट से लाइन पास कर रही है। दूसरा ये वाली पॉइंट, ये वाली जो लाइन है y एक्सिस को कहाँ कट करी वो देखना है, तो x को जीरो रख देंगे तो y कितना आ जाएगा, थ्री वाई लेस देन सिक्स या y लेस देन टू आ जाएगा, ठीक है, वन और टू हो गया, तो this is zero comma two, this is zero comma two, zero comma two से पास करिए लाइन और ये थ्री कॉमा जीरो से लाइन पास करिए। लाइन वन की बात चल रही है अभी, तो इसको आप प्लॉट करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद इनइक्वलिटी की क्लास मैंने पावर कॉन्सेप्ट में सिखाया था कि अब क्योंकि है तो इनइक्वलिटी, इस लाइन की आपको ऊपर जाना है या नीचे जाना है, you will cover all the area, ठीक है। तो जब उसने बोला लेस देन इक्वल टू सिक्स, तो अगर हमने एक्स को जीरो रखा लेट से, तो वाई की वैल्यू वो सब आ रही है जहाँ पे टू से छोटे वाई कवर करने हैं, वाई टू कहाँ पे, यहाँ पे, तो ये सब जो टू से छोटे पॉइंट्स सब कवर्ड होने चाहिए, तो हमें एरिया लाइन के नीचे ही लेना पड़ेगा, तभी ये सारे पॉइंट्स कवर्ड हो पाएंगे। Will not go above, will come down, right. So ये पूरा का पूरा रीजन कवर्ड हो जाएगा। तो जैसे अपन ने एक लाइन को प्लॉट किया है इसको, वैसे बाकियों को जब प्लॉट करेंगे तो एक कॉमन इंटरसेक्टिंग एरिया आएगा जो कि एक स्क्वायर बनेगा या रेक्टेंगल बनेगा। एक बार चेक कर लेते हैं क्या बनता है, ठीक है। सो यहाँ पे प्लस एक्स और माइनस वाई है, प्लस एक्स माइनस वाई कहीं यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी दूसरी लाइन हो जाएगी, ठीक है, दिस बी सेकेंड लाइन, ठीक। एंड जब आप दोनों नेगेटिव लोगे तो यहाँ पे नेगेटिव ये जो है नेगेटिव नेगेटिव, तो यहाँ पे वन टू थ्री कुछ ऐसा आ जाएगा, ठीक है। डेफिनेटली क्या बन रहा है, रोम्बस, चेक करते हैं। और लास्ट में ये जो अपनी लाइन रहेगी नेगेटिव एक्स और वाई पॉजिटिव, ये लाइन आ जाएगी, ठीक है। तो ये जो आपको दिख रहा है रीजन, ये इसी के एरिया की बात कर रहा है, इसी के एरिया की बात कर रहा है, ये एरिया कितना होगा, this is the question asked in Indore, ठीक है। ये कितना हो गया आपका, जीरो कॉमा माइनस टू हो गया ये वाला पॉइंट, ठीक है, और ये कितना हो गया, माइनस थ्री कॉमा जीरो। तो कहीं ना कहीं, अ, इट्स अ रोम्बस, आप रोम्बस बोल सकते हैं, है ना। और रोम्बस का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए क्या होता है, रोम्बस है ये, है ना, इट्स अ रोम्बस। या फिर एक काम कर सकते हैं, एक ट्रायंगल ये निकाल लिया और सारे ट्रायंगल का एरिया, अ, इक्वली होगा तो फोर टाइम्स कर सकते हैं, वो भी काम कर सकते हो। ये half diagonal one into diagonal two formula होता है रोम्बस का, उससे भी आप निकाल सकते हैं। तो लेट्स फाइंड क्या आंसर आ रहा है। Area of rhombus, area of rhombus होता है half, uh, d square, diagonals are equal, diagonals d one d two not equal but d one d two, ठीक है। रोम्बस में diagonals are not equal, square में इक्वल होता है, बट अभी है ना ऑल साइड्स आर इक्वल, चलो चेक करते हैं, हाफ डी वन डी टू कितना हो रहा है, इट इज हाफ, डायगोनल वन कितना हो गया, this is two plus two is four, ठीक है, एंड डायगोनल टू इसको बोल सकते हैं, three and three is what, six, तो it is half of twenty four, that is twelve square units, ठीक है, that would be the answer. या फिर एक ट्रायंगल का, इस, इस ट्रायंगल का एरिया निकाल लो, इंटू डबल कर लो, वो भी कर सकते हो, half this divide you will get twelve as the answer, ठीक है। सो आई होप मॉडुलस के साथ क्या कर रहे हो, कॉम्बिनेशन ऑफ प्लस माइनस, चारों जो कॉम्बिनेशन है पिछली स्लाइड में अपन ने क्वेश्चन किया था, इसमें भी अपन ने किया। I hope the things are clear. एक और क्वेश्चन था उसी साल, वो चेक करते हैं। Second question, can you do this? Easy question है। A set of all possible values of the function fx equals to x upon mod x where x not equal to 0 takes as. तो x की क्या वैल्यूज होंगी जिसके लिए फंक्शन सेटिस्फाई हो जाएगा, बता सकते हैं? बहुत ही इजी क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। ऑप्शन से भी चल सकते हैं और जो अपने बेसिक, अ, कॉन्सेप्ट सीखा है उससे भी आप चल सकते हो। Set of all possible values of the function, इस फंक्शन की क्या वैल्यूज पॉसिबल है ये पूछा है। जब x जीरो नहीं है तो x अपॉन मॉड x एक फंक्शन है, तो लिख देते हैं इसको fx। बहुत इजी टाइप का ही हो गया क्वेश्चन, आप सोच सकते हैं इतना इजी क्वेश्चन भी आता है। x जीरो नहीं है और कुछ भी चल सकता है, राइट। तो आपको पता है कि मॉड x की डेफिनेशन के हिसाब से क्या सीखा था अपन ने, जब x जीरो से बड़ा होता है, इक्वल होता है, तो मॉड x को अपन x लिखते हैं, ठीक है। तो हम भी हम उसी हिसाब से चलते हैं। If x is greater equal to zero, x is greater equal to zero, तो मॉड x is plus x, तो हम यहाँ पे इसको रिप्लेस कर देंगे x के साथ, राइट। देन एफ एक्स जो हो जाएगा x अपॉन प्लस एक्स हो जाएगा, तो ये हो गया आपका वन, तो फंक्शन की वैल्यू आ गई वन, ठीक है। और दूसरी कंडीशन भी आपको लेनी पड़ेगी, x लेस देन जीरो हो तब, तो ये मॉड x क्या होता है, सीखा था सबसे पहले अपन ने minus x, the function becomes minus x, mod x की वैल्यू माइनस के इक्वल लेंगे, x नेगेटिव है तो, राइट। तो in that case f of x equals to x divide by minus x, तो कितना आ गया माइनस वन। तो फंक्शन की दो वैल्यूज पॉसिबल है, इतना ही हमको करना था, आंसर हो जाएगा बी। ये दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन चेक करते हैं, क्वाड्रेटिक भी है इसमें, मॉड भी है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते भी हैं, आ चुके हैं। चलिए देखते हैं थर्ड क्वेश्चन इंदौर का, इस स्लाइड में जो है, can you crack it? The sum of the squares of all the roots of the equation x square plus mod of x plus 4 plus mod of x minus 4 minus 35 equal to 0 is sum of the squares of all the roots. इस इक्वेशन के जितने भी रूट्स होंगे उन सबके स्क्वायर्स का सम पूछा है कितना होगा। तो I again will say go with the basics, concepts को पकड़ो और उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन इस स्लाइड में जो आपको दिख रहा है, लेट्स सॉल्व दिस।
अब यहाँ पे जो आपको दिख रहा है दो टर्म्स हैं मॉड वाली, एक है एक्स प्लस फोर मॉड, एक है एक्स माइनस फोर मॉड। तो हम इसके अंदर की जो एक्सप्रेशन है उसको इक्वेट टू जीरो करेंगे, तो एक बार आएगा x equal to minus four और एक बार आएगा x equal to four. So number line के ऊपर अप्रोच बता रहा हूं मैं आपको, नंबर लाइन के ऊपर x equal to minus four कहीं पे लिखा, कहीं पे जीरो आएगा, कहीं पे एक्स इक्वल टू फोर आएगा। तो ये हमारे क्रिटिकल पॉइंट्स काइंड ऑफ कहलाते हैं, है ना। अ, ये जो फोर और माइनस फोर क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, things will change, uh, either side of these critical points, right. हम लोग क्या करते हैं, हम लोग लेते हैं कि यार एक्स फोर है, फोर से बड़ा है, राइट। तो बेसिकली हम लोग ये ले रहे हैं, इस कंडीशन की बात करें, यहाँ पे x is greater than four, तो ऑटोमेटिकली फोर से बड़ा है तो माइनस फोर से बड़ा हो ही जाएगा। ये एरिया, इस रीजन की बात करें, एक्स हम वो ले रहे हैं जो फोर से बड़ा हो, फोर से बड़ा तो माइनस फोर से बड़ा हुआ, right. So obviously x minus four से बड़ा हो गई होगा, है ना। अब, अ, इसको एक्सप्रेशन को चेंज करते हैं, फोर को इधर लाते हैं, तो x minus four greater than zero हो गया और x plus four greater than zero हो गया। तो आप इस एक्सप्रेशन को क्या मान रहे हो, आप इस दोनों एक्सप्रेशन को जीरो से बड़ा मान रहे हो। तो अंदर वाली जो चीज होती है, अंदर वाला जो एक्सप्रेशन है वो जीरो से बड़ा मान रहे हो, है ना, ये भी जीरो से बड़ा मान रहे हो इस फर्स्ट केस के लिए। तो ये क्या आ जाएगी, इक्वेशन क्या बनेगी, दोनों को यह प्लस ऑफ, है ना, प्लस ऑफ मॉड हटेगा और plus of x plus four आएगा, मॉड हटेगा plus of x plus four आएगा। तो यहाँ लिखते हैं फर्स्ट केस जो बन रहा है वो है एक्स स्क्वायर, मॉड हटाया मैंने बिकॉज ये कंडीशन है, एक्स माइनस फोर जब जीरो से बड़ा होता है तो हम लोग क्या लेते हैं, मॉड हटा के plus of x plus four, तो इसको plus of x plus four किया, इसको भी प्लस ऑफ मॉड हटा के एक्स माइनस फोर किया, और ये है minus thirty five as it is, ठीक, करेक्ट। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। हमारे अजम्पशन ध्यान रखिएगा, हमने कौन सा केस लिया है, एक्स जब फोर से बड़ा है तब, we have taken that as an example, ठीक है। तीन केस लेते हैं, एक ये वाला केस लेंगे जब फोर से बड़ा है, फिर ये वाला केस लेंगे फोर और माइनस फोर के बीच में, और फिर ये वाला केस लेंगे जब माइनस फोर से छोटा है। तीन केस लेने पड़ेंगे, उसके हिसाब से मॉड की जो साइंस है वो चेंज होंगे। तो अभी फोर से बड़ा तो ऑब्वियसली माइनस फोर से बड़ा, ये अपन ने लिया, ये आया एक्स माइनस फोर जीरो से बड़ा है तो mod of x minus, mod of x minus four भी taken is plus of x plus four, and same x plus four को जीरो से बड़ा मान रहे हो तो mod of x, uh, plus four जो होगा वो भी, uh, positive of x plus four होगा। तो अपन ने मॉड हटा के ये प्लस साइन दोनों के लिए लगा दिए। इसको सॉल्व करके रूट्स निकालते हैं क्या आ रहा है। तो एक्स स्क्वायर एक्स एक्स जोड़ेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, four negative four cancel, minus three thirty five equals to zero. अब थर्टी फाइव कैसे मिलेगा, product of two values seven five ज़ा, और summation should be plus two, plus two product वही, splitting the middle term, x square seven x minus five x करके प्रोडक्ट माइनस थर्टी फाइव भी आ जाएगा, एडिशन करेंगे टू एक्स भी आ जाएगा, सही है, ठीक है। X common, x plus seven minus five x plus seven, सही है। तो x equals to what, 5 आ रहा है या माइनस सेवन आ रहा है, कैन यू सी दिस, ठीक है। फैक्टराइज करेंगे, दो फैक्टर्स चलेंगे, x प्लस सेवन और x minus five, either of them will equate to will get 5 और माइनस सेवन। बट मेन बात क्या है, हमने कौन सा केस माना था, 4 से बड़ा हो x तब। स्टार्ट हमने यहाँ से किया था अजम्पशन से, तो अजम्पशन को कौन सेटिस्फाई कर रहा है, ये सेटिस्फाई कर रहा है, ना कि ये। तो हम लोग इसको डिस्कार्ड करते हैं और इसको एक्सेप्ट करते हैं। ये है valid root, this is one of the valid roots. तो कॉन्सेप्ट से ही ये क्वेश्चन आप अप्रोच कर पा रहे हो और समझ पा रहे हो, आगे बढ़ पा रहे हो। अगर कॉन्सेप्ट आपको नहीं पता है कि यार, अ, क्या होता है, यार क्यों हम यहाँ पे प्लस ले रहे हैं, क्यों हम यहाँ प्लस ले रहे हैं, दोनों जगह प्लस प्लस क्यों किया हमने, इन क्रिटिकल पॉइंट्स ने बेसिकली नंबर लाइंस को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहला पार्ट है 4 से बड़ा, 4 से बड़ा हुआ तो ऑब्वियसली माइनस फोर से बड़ा हुआ, ये हमने लिया, उसके हिसाब से हमें मिला ये अंदर का जो एक्सप्रेशन है ये वाला, ये 0 से बड़ा है तब, तो mod of this will be taken as plus of this plus of this, ठीक है। I am going as per the definition that we studied. तो ये प्लस फोर लिख लेते हैं, प्लस फाइव कहीं लिख लेते हैं, एक रूट तो आ गया, ठीक है, रूट्स हमारा एक रूट आ गया, वैलिड रूट, वैलिड रूट तो आ गया, क्या आ गया 5। और देखते हैं, ठीक है, इसको रब करते हैं। अब सेकंड पे चलते हैं। सेकंड कंडीशन माइनस फोर से छोटा ले लेते हैं, है ना, ये वाला पार्ट ले लेते हैं। सेकंड, अ, एक्स यहाँ पे भी लेना पड़ेगा फिर समझाने के लिए आपको, ठीक है, चेंज करें। यहाँ पे आप क्या ले रहे हो, आप माइनस फोर से छोटा ले रहे हो, x less than minus four ले रहे हो, तो ऑब्वियसली x लेस देन 4 तो हो गई, हो गई, हो गई वो एरिया में जो भी एक्स रहेगा माइनस फोर से छोटा है तो ऑब्वियसली 4 से छोटा है ही, तो इसको हम बोलेंगे x plus four less than zero, x minus four less than zero. तो जो अंदर का एक्सप्रेशन है ये अब 0 से छोटा है, नेगेटिव है, राइट। ऐसा जब भी होता है x plus four less than zero तो मॉड हट के नेगेटिव साइन आता है, ये अपन ने पढ़ा था। तो अपन इक्वेशन बनाते हैं, क्या बन रही है, ठीक है, इस चीज को हम मान के चल रहे हैं, ठीक, ये पहले हमने अज्यूम कर लिया। अब सेकंड माइनस फोर से छोटे पे हम लोग चल रहे हैं, नेगेटिव है, तो इक्वेशन क्या बनेगी, एक्स स्क्वायर, मॉड हटेगा, माइनस का साइन आएगा, एक्स प्लस फोर, और इसका भी सेम चीज है, देख सकते हो आप यहाँ पे हमने अज्यूम किया हुआ है minus of x minus four, ठीक है, माइनस थर्टी फाइव तो था ही। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखते हैं क्या आता है। तो माइनस फोर और प्लस फोर कैंसिल, जैसे पिछली बार हुआ था वैसे यहाँ पे भी हो रहा है, x square minus x minus x जोड़ेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, minus thirty five equal to zero, है ना। ये डिट्टो, ये डिट्टो इक्वेशन नहीं है वाली, थोड़ी सी चेंज है साइंस में, वहाँ प्लस टू एक्स था या माइनस टू एक्स आ रहा है, और इसको करेंगे तो क्या आएगा, सेवन फाइव फाइव में से सेवन जाएगा तो टू एक्स आ जाएगा नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है देख लेते हैं, x common, x plus five minus seven, x plus five equal to zero. तो एक्स दिख रहा है मुझे माइनस फाइव होगा या सेवन होगा, बट अपन ने माना क्या था, माना था एक्स अगर माइनस फोर से छोटा है तो, यहाँ से हमने स्टार्ट की थी कहानी सारी, ठीक है, एक्स अगर माइनस फोर से छोटा है तो, तो माइनस फोर से छोटा कौन है, इन दोनों में से माइनस फाइव, ठीक है। तो ये this will be accepted as the second valid root and we do reject this. Minus four से छोटे से स्टार्ट किया तो वही लेना पड़ेगा, तो अगला आपको मिल गया रूट्स माइनस फाइव, ठीक है। अब आप बीच वाले पोर्शन की बात सोच रहे होंगे कि उसके लिए हम क्या करेंगे, right, what will do for that. Yes, that has to be taken. अभी तो हम कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं तो अभी कर सकते हैं। थर्ड केस हमारा वही बनेगा, ठीक है। थर्ड केस अजम्पशन क्या रहेगा कि अगर x 4 से छोटा है और माइनस फोर से बड़ा है, है ना, इस पोर्शन की बात करें तो x क्या है, 4 से छोटा माइनस फोर से बड़ा, तो आप लिखोगे इसको x, uh, greater than minus four and x less than four, ऐसे बोलोगे, ठीक है। तो इसको इधर लाते हैं, x प्लस फोर जीरो से बड़ा and x minus four less than zero. तो ये जो एक्सप्रेशन है x माइनस फोर वाला जो एक्सप्रेशन है वो आप जीरो से छोटा मान रहे हो, तो उसके मॉड को हटा के आप नेगेटिव साइन लगाओगे और इस एक्सप्रेशन को x प्लस फोर वाले एक्सप्रेशन को आप जीरो से बड़ा मान रहे हो तो आप मॉड हटा के उसके लिए प्लस साइन लगाओगे, तो साइन सब इस बार प्लस माइनस होंगे, ठीक है। तो देखते हैं क्वाड्रेटिक थर्ड क्या बन रही है आपकी, थर्ड क्वाड्रेटिक जो बननी चाहिए इस पोर्शन के लिए, देखते हैं एक्स स्क्वायर, जैसे एक्स प्लस फोर जीरो से बड़ा मान रहे हो, ठीक है, तो मॉड हटके क्या बनेगा यहाँ पे प्लस ऑफ दिस, तो यहाँ लिखते हैं x square plus of x plus four, ठीक है, और ये एक्स माइनस फोर क्या मान रहे हो, जीरो से छोटा, नेगेटिव मान रहे हो, तो मॉड हटके क्या आएगा minus of x minus four, minus of x minus four, ठीक है, minus thirty five is equal to zero. Clear? So देख पा रहे हो एक्स कैंसिल हो रहा है, एक्स गेटिंग कैंसिल, और फोर आ रहा है, और कितना आ रहा है, फोर प्लस फोर है ना, एट आ रहा है, एट आ रहा है, फोर फोर एट और minus thirty five equals to zero, कितना हो जाएगा x square negative twenty eight twenty seven, thirty five twenty seven हो जाएगा, उधर जाके नेगेटिव ट्वेंटी सेवन, उधर जाके ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे x की दो वैल्यूज मिल रही है हमको, x इक्वल्स टू है ना पॉजिटिव रूट ट्वेंटी सेवन और minus root twenty seven, correct. Root twenty seven करीब करीब कितना होता है, रूट ट्वेंटी सेवन की वैल्यू लगभग अगर आप निकालोगे root twenty seven sixteen twenty five, five point something होगा, है ना, x is equals to plus five point something और माइनस फाइव पॉइंट समथिंग, ऐसे होगा। रूट ट्वेंटी फाइव फाइव होता है, ट्वेंटी सेवन थोड़ा सा ज्यादा होगा, तो यहाँ पे प्लस फाइव समथिंग कुछ आ रहा है एक्स की वैल्यू, और ये माइनस फाइव से छोटा कुछ आ रहा है, ठीक है। और आपने माना क्या था वो देखो, माना था आपने ये रेंज मानी थी फोर और माइनस फोर के बीच में, ठीक है, आपने ये अजम्पशन ये लेके चला था, ठीक है, और आ क्या रहा है फाइव इधर बाहर निकल रहा है और ये माइनस फाइव समथिंग वो भी इधर बाहर निकल रहा है, तो कुछ भी वैलिड रूट्स नहीं मिले, जो हमारा अजम्पशन लेके हम चले थे उसके हिसाब से वैलिड रूट्स नहीं मिले। We, we have to discard both of them, ठीक है, तो they are invalid roots, no other valid roots possible. ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, बिकॉज वी हैव अज्यूम्ड इसके बीच में एक्स लेके हम चले।
तो बेसिकली देखा जाए तो इस रेंज में हमें दो रूट्स मिले, बट एक वैलिड था, एक नॉन वैलिड था, इनवैलिड था। यहाँ पे भी दो मिले बट एक वैलिड था, एक इनवैलिड था। अजम्पशन इज सो इंपॉर्टेंट कि आप क्रिटिकल पॉइंट्स के साइड्स पे चीजें लेके चल रहे हो और कैसे उसको आप सॉल्व कर रहे हो, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो तीन केसेस बने हमें बिकॉज ऑफ, uh, क्रिटिकल पॉइंट्स के कारण। और अब क्वेश्चन में अब कुछ नहीं रह गया। Sum of the squares of all the roots, roots हमारे पास दो ही हैं, इसका स्क्वायर 25, इसका स्क्वायर 25, जोड़ेंगे, सम पूछा हुआ है तो it is 50, that is your answer. ठीक है, बात समझ में आई? तो स्टेप बाय स्टेप चीजें आपको बताइए, इसी टाइप से आप कीजिएगा। सो हम लोग, अ, वीडियो के एंड पे पहुंच चुके हैं। ठीक है, last question, fifth question is what came in Indore exam this year 24। उससे पहले हम लोग 20 का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, अ, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। The minimum value of f x is equals to mod of 3 minus x plus mod of 2 plus x plus 5 minus x का मॉड। तीनों मॉड्स के समेशन का, इस पूरे एक्सप्रेशन का आपको मिनिमम वैल्यू निकालना है। ठीक है, इसका एक शॉर्टकट आपसे शेयर करते हैं क्योंकि ऐसा क्वेश्चन कई बार आ भी चुका है। तो क्या करते हैं, इसको इक्वेट करो जीरो से, इसको इक्वेट करो जीरो से, इसको इक्वेट करो जीरो से, और देखो कि एक्सप्रेशन को जब इक्वेट कर रहे हैं तो एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, that is called critical points. ठीक है, तो क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल लेते हैं। क्रिटिकल पॉइंट्स शॉर्टकट, एक्स की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे 3, यहाँ पे आ जाएगी माइनस टू और यहाँ पे आ जाएगी 5। ठीक है, तो फॉर श्योर इसका जो मिनिमम, अ, वैल्यू होगा इस पूरे फंक्शन का वो इन क्रिटिकल पॉइंट्स में से कहीं पे होगा, इन क्रिटिकल पॉइंट्स में कहीं पे होगा। चेक करते हैं क्या आता है। ठीक है, तो हम एफ ऑफ क्या निकालें, 3 निकाल लेते हैं या माइनस टू निकाल लेते हैं, सबसे छोटी वैल्यू है इनपुट तो माइनस टू निकालते हैं। फिर f of second largest value is 3 वो निकाल लेंगे, फिर एफ ऑफ 5 कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, क्या आ रही है वैल्यू, इनकी तीनों वैल्यूज में से ही एक वैल्यू मिनिमम होगी। ठीक, क्या करोगे, सो एफ ऑफ माइनस टू हमें करना है तो माइनस टू यहाँ रख देते हैं, कितना आएगा, एक्स से माइनस टू रखा तो माइनस माइनस प्लस फाइव आ गया, फाइव मॉड ये कैंसिल, और यहाँ पे माइनस टू रखा तो कितना आ जाएगा, चेक करते हैं, माइनस टू ये भी सेवन हो जाएगा। एक बार लिख लेते हैं, थ्री माइनस टू इज फाइव हो गया, ये जीरो हो गया, और यहाँ रख रहे हैं तो सेवन हो गया। ठीक है, तो ये आपका 12 आ जाएगा। 3 रख के देखते हैं कितना आ रहा है, ये जीरो हो गया, ये 5 हो जाएगा, और ये, अ, माइनस थ्री कर रहे हो तो 2 आ जाएगा, ये आपका 7 वैल्यू दे रहा है। ठीक है, 5 रख के देखते हो तो ये आपका, अ, माइनस टू आ रहा है, और फाइव प्लस टू सेवन आ रहा है। ठीक है, और ये 0 हो रहा है। ठीक है, तो ये भी माइनस टू का मॉड 2 हो जाएगा, टू प्लस सेवन इज नाइन। ठीक है, so can you see what is happening. तो ऐसे केसेस में हमें दिख रहा है कि यार जो भी इनमें से जो छोटी वैल्यू होगी वो हमारा आंसर हो जाएगा। इन्हीं में क्रिटिकल पॉइंट पे ही फंक्शन की वैल्यू लोएस्ट आएगी। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, 7।
क्लियर? तो बेसिकली इसका हम ग्राफ भी प्लॉट कर सकते हैं, right? We can plot the graph critical points, जैसे मैंने आपको बोला है ना, नंबर लाइन के ऊपर हम लोग प्लॉट करते हैं, माइनस टू कहीं यहाँ आएगा, जीरो आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर कहीं फाइव आएगा। तो ये क्रिटिकल पॉइंट्स के हिसाब से है ना, फाइव के राइट लेफ्ट में एरिया जो आपको, अ, पोर्शन है यहाँ पे और यहाँ पे, तो चार, अ, कैटेगरीज होती हैं, चार, अ, एक रेंजेस होती हैं एक्स की, जहाँ पे अलग-अलग लाइन की इक्वेशन हमें मिलती है, ठीक है। उसको जब हम प्लॉट करते हैं तो हम हमेशा पाएँगे कि क्रिटिकल पॉइंट्स पे ही लोएस्ट पॉइंट आता है। तो रादर ड्राइंग दैट, ड्रॉ करके अपन चीजें एक्सप्लेन जरूर कर सकते हैं, uh, but we are not going, uh, to that, uh, depth, ठीक है। सो, uh, ये देखा गया है कि यार लाइंस की इक्वेशन ही बनती है अल्टीमेटली। आप मॉड्स को प्लस माइनस से अगर खोलते भी हो, है ना, ये मॉड को अगर प्लस माइनस से आप खोलोगे भी अल्टीमेटली लीनियर इक्वेशन बनेगी। Linear equation with varying, uh, slopes, slopes vary करते हैं बट वो कंटिन्यूअस रहता है, तो कहीं ना कहीं क्रिटिकल पॉइंट्स पे ही फंक्शन कुछ लोएस्ट आता है, ठीक है। ग्राफ में एग्जैक्टली आपको बता दूँ लगभग जैसा बनेगा, ठीक है। सो यहाँ पे कुछ ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा और फिर कुछ ऐसा, क्रिटिकल पॉइंट्स पे ही फंक्शन लोएस्ट आता है, ठीक है। आप देख सकते हो थ्री पे ही क्या आया, इसकी वैल्यू कितनी आई, सेवन आई, ठीक है। तो यही फंक्शन की वैल्यू है, ठीक है, थ्री पे। तो कुछ ऐसा बनता है, स्ट्रेट लाइंस होती है जो स्लोप्स चेंज कर दी जाती है क्रिटिकल पॉइंट्स के ऊपर। ये लाइंस की इक्वेशन कैसे होती है आप एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा, है ना, एज पर द कंडीशन। जैसे x जब फाइव से बड़ा है, x जब फाइव से बड़ा है तो ऑब्वियसली थ्री से बड़ा हुआ, माइनस टू से बड़ा हुआ, फाइव से बड़ा है तो आप ये मॉड हटा के, है ना, ये सारे जो मॉड हटा के आप ले सकते हो plus of plus of plus of, है ना, यह भी plus of this plus of this plus of this, तो आपके पास you will get equation of line. उसको जब प्लॉट करोगे तो ऐसा कुछ मिलेगा, फिर स्लोप अगली कंडीशन में इस पे लोगे, फिर इस पे लोगे, इस पे लोगे, तो slope, slopes will keep on changing. Line plotting आपको आनी चाहिए, ठीक है। अभी हम उसमें बहुत ज्यादा डीप में जा नहीं रहे, अभी हम लोग देखते हैं, आ, ये शॉर्टकट आपको समझ में आ गया क्या करना है, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालना है, रखना है, ठीक है, और जो वैल्यू क्रिटिकल पॉइंट पे एफ फंक्शन की वैल्यू किसी भी क्रिटिकल पॉइंट पे जो लोएस्ट होगी वो उस फंक्शन का आंसर हो जाएगा, लोएस्ट मिनिमम वैल्यू आप निकाल सकते हैं, ठीक। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, and this is assignment for you guys, all of you. Fifth question इसी से लाया हुआ है। For some non zero real values of A B and C it is given that mod of C upon A equals to 4, mod of A upon B equals to 1 by 3, and mod of B upon C is equal to minus 3 by 4. If AC, that is product, AC मतलब product, AC का product अगर 0 से बड़ा है तो B plus C divide by A की वैल्यू क्या होगी, ठीक है।
सो अच्छा क्वेश्चन है, है ना, मॉड की अंडरस्टैंडिंग इससे बिल्ड होगी। सो, इसका मुझे आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा और I will pin the right answer to this as well. Hint ऐसी है, हिंट देता हूँ ताकि आपको इजी पड़े थोड़ा सा। यहाँ पे लिखा है बी और सी का जो रेशियो है माइनस थ्री बाय फोर है, बी और सी का रेशियो माइनस थ्री बाय फोर है, ए सी का प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो है। तो अपने आप में ये दो चीजें काफी हिंट दे रही हैं, काफी हिंट दे रही है। ए और सी का प्रोडक्ट जीरो से बड़ा, इसकी दो कंडीशन हो सकती है। पहली कंडीशन ए पॉजिटिव हो, ए जीरो से बड़ा हो and C is also greater than zero. दोनों ही पॉजिटिव होंगे तो ऑब्वियसली उनका प्रोडक्ट भी पॉजिटिव होगा, ठीक। ये पहली कंडीशन हो सकती है। एंड, uh, अगर ऐसा लेते हो, जैसे सी तुमने पॉजिटिव लिया, ठीक है, यहाँ पे देखना B by C equal to minus three by four है, ठीक है, सी तुम बोल रहे हो पॉजिटिव, तो बी क्या हो जाएगा, it has to be negative. ये इंप्लाई कर रहा है, है ना, इट इज इम्प्लाइंग। ये दो चीजें काफी कुछ बोल रही हैं जो आपको सीखना पड़ेगा। ये अगर आपने माना तो ऑब्वियसली दिस इंप्लाइज कि B has to be less than zero. क्या बोलते हो, आई पसंद में? तो आप इसको करते हुए चलेगा, सारी चीजें आपको निकल जाएगा। अगला कंडीशन बता रहा हूं मैं आपको, सेकंड कंडीशन, अगर आपने ए को, या दोनों नेगेटिव होंगे, ए और सी दोनों नेगेटिव होंगे, दोनों नेगेटिव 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 पॉजिटिव हो जाते हैं, तो प्रोडक्ट वुड बी पॉजिटिव जो कि जीरो से बड़ा हो जाएगा। तो ए अगर नेगेटिव ले रहे हो तो सी को भी लेस देन जीरो मानना पड़ेगा, और सी अगर नेगेटिव हो गया, ये अगर नेगेटिव है तो बी नेगेटिव नहीं हो सकता, in that case B has to be positive, ताकि जो इनका रेशियो है वो नेगेटिव है, सी नेगेटिव है तो B has to be positive, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज निकल के आ रही है, इट इंप्लाइज कि B should be greater than zero. तो इसको भी सॉल्व करके देखना, इसको भी सॉल्व करके देखना, you will get the same, uh, value. दोनों ही केस में इसकी वैल्यू एक ही आएगी, अलग अलग वैल्यूज नहीं आएंगी, ठीक है। You will get the unique value, चाहे ऐसे करो चाहे ऐसे करो। तो ऐसे आपको हिंट दिया मैंने, एंड सॉल्व कीजिएगा, क्या आंसर है बताइएगा। I hope, uh, you must have understood lot of, uh, insights, you must have got lot of insights about this topic modulus function. और देखा आपने चार पांच क्वेश्चन किए, ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं थे जो हमको बिल्कुल समझ ही ना, डुएबल, मैनेजेबल, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग, थोड़े से hands on practice and you will become good at it, right. So कम से कम अगर चार क्वेश्चन भी आ रहे हैं तो दो तीन तो म-, बनाओगे कम से कम, चारों भी बना सकते हो, बट इतना डरने की जरूरत नहीं है, राइट। कोशिश करोगे कर जाओगे, ठीक है। चलिए, thanks a lot for watching this video, and with this video we ending our series of power concepts. अगर आपने वॉच नहीं किए पावर कॉन्सेप्ट के सेशन तो प्लीज जाइएगा, वीडियो सेक्शंस के अंदर सारे वीडियोस आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगे, उनको जरूर देखिएगा। भले ही आप टू एक्स पे देखिए, वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखिए, बट देखिएगा जरूर, very important. So, uh, November month also will come up with something interesting in academic series, so just wait for it. So अगर आपने नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन बटन नहीं दबाया तो प्लीज दबा दो, है ना, ताकि हर एक नए वीडियो का, एपिसोड का आपको, अ, नोटिफिकेशन आता रहे, ठीक है। Because SuperGrads gives you very very valuable content every month and every day, so don't forget to subscribe and share with your friends, right guys. चलिए मिलते हैं, till then bye bye, thank you.